हिंदी पढ़ा और English पढ़ा, दोनों में हमने क्या देखा? दोनों में हमने देखा हम लेटर्स पढ़ रहे हैं। अल्फ़ाबेट है, अल्फ़ाबेट में एक लेटर्स का कलेक्शन है, लेटर्स पढ़े हुए हैं। लेटर्स को हमने पढ़ करके क्या बोला, हमने साउंड करना चालू कर दिया, हमने वर्ड्स बनाने चालू कर दिए, फिर सेंटेंसेस बनाए, तो मैक्सिमम सेंटेंसेस तक जाते हैं और सेंटेंसेस के बाद हम अपनी बातों को कहने लगते हैं। हम सेंटेंस में कुछ बोलेंगे, आप सेंटेंस में कुछ समझोगे। ऑलराइट, तो देखो, तो अल्फ़ाबेट में आप देखते हो, हिंदी का ले लो या किसी भी लैंग्वेज का, फ्रेंच ले लो, जर्मन ले लो, मैंडरिन ले लो, किसी भी लैंग्वेज का आप अल्फ़ाबेट ले लो, तो उसमें क्या होते हैं, वाउल्स होते हैं और कॉन्सोनेंट्स होते हैं, स्वर होते हैं, व्यंजन होते हैं। तो व्यंजन के बीच में स्वर भरते रहते हो तो आपका काम बन जाता है, शब्द बन जाते हैं, शब्दों से सेंटेंस बन जाते हैं। ऐसे ही यहाँ पे भी है क्या, इस फोनेटिक जो अल्फ़ाबेट है, फोनेटिक अल्फ़ाबेट जो English का है, उसमें भी क्या है, vowel Sounds हैं और कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं। तो हम क्या करेंगे, vowel sound को देख लेंगे और उसके स्क्रिप्ट को समझ लेंगे, और कॉन्सोनेंट साउंड को देख लेंगे और उसके स्क्रिप्ट को समझ लेंगे। हमारा काम आसान, कोई भी स्क्रिप्ट आएगा, कोड रहेगा, हम डिकोड कर लेंगे। Getting my point? That is the purpose of this class. क्या पर्पज है? इस तरीके से ट्रांसक्रिप्शन दिया रहेगा, उस ट्रांसक्रिप्शन को कैसे साउंड में कन्वर्ट करोगे, ये चीज़ आप सीख जाओगे इस क्लास के बाद। इतने लेटर्स लिखे हैं, इनको आप लेटर्स बोलो, क्योंकि लिखे हुए हैं तो लेटर्स बोल सकते हो, लेकिन ये हैं क्या, ये साउंड्स हैं। क्या है? साउंड्स हैं। तो ऐसे ही आपको डिक्शनरी में कोई भी वर्ड रहेगा, उस वर्ड के सामने ऐसे ही लिखा हुआ मिलेगा आपको ट्रांसक्रिप्शन, उसमें vowel Sounds होंगे और कॉन्सोनेंट साउंड, वो वही है, है ना। तो आज वाउल पढ़ लेते हैं, कल कॉन्सोनेंट कर लेंगे, हमारा कंप्लीट हो जाएगा, हम पढ़ना सीख जाएंगे कि सही pronunciation कैसे किया जाता है, है ना। फिर आपको किसी भी गूगल की या किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं। आप किसी भी वर्ड का अगर एग्जैक्ट pronunciation समझना होगा तो आप क्या करोगे, सीधे से जाओगे, डिक्शनरी खोलोगे और उसमें उसका सही pronunciation पढ़ लोगे। और गूगल पे आपको क्या बोला, क्या बोला, ऐसा नहीं करना पड़ेगा। और वो गूगल पे जो बोलते हैं वो भी अमेरिकन अलग होता है, ब्रिटिश अलग होता है, पता चला हौच पौच हो गया। अब एक है शब्द बॉल, तो उसे बॉल भी बोलेंगे, बॉल भी बोलेंगे, बॉल और बॉल, है ना, ठीक है। एक वर्ड है अव, तो उसको आव भी बोलेंगे, आव और अव भी बोलेंगे। क्या पढ़ोगे बताओ, क्या पढ़ोगे? कंफ्यूजन होगा। तो आपका सबसे अच्छा है कि आप डिक्शनरी में ही पढ़ना ही सीख लो, ताकि सुनने से छुट्टी मिल जाए। इन ट्रांसक्रिप्शन को पढ़ना सीख जाओगे तो सुनने से छुट्टी मिल जाएगी। सुनने में कंफ्यूजन होता है, क्यों? क्योंकि बहुत ज़रूरी नहीं है कि मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप दोहरा पाओ। अभी आप लाइव एग्जाम्पल यहाँ पे देख रहे होंगे कि इन्होंने, मैम ने अगर बोला कुछ कि आप ये बोलो, तो बहुत बच्चे नहीं बोल पा रहे हैं। क्यों नहीं बोल पा रहे हैं? जैसे इन्होंने कुछ कर रहे हैं, ऐसे नहीं ऐसे बोलो, लेकिन बच्चा नहीं बोल पा रहा है ना। क्यों नहीं बोल पा रहा है? क्योंकि बोली हुई चीज़ ज़रूरी नहीं कि आप उसको रिपीट कर पाओ जैसे वह बोली गई है। लेकिन अगर पढ़ी हुई चीज़ है, अगर पढ़ना आपको आ गया और साउंड पता है, छोटा साउंड पता है, तो आप बड़े से बड़े शब्द को ही, आप बड़े से बड़े उच्चारण को भी धीरे धीरे करके जोड़ करके आप सही pronunciation कर सकते हो। कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? तो चूंकि हिंदी जानते हो तो हम हिंदी में इस साउंड को लिख दे रहा हूँ मैं। इसको पढ़ोगे आधा अ, तो एक होता है अ, ये क्या होता है?
अ, और ये होता है आ, ये अ, ये आ, और ये होता है आधा अ, तो सुना अ, आधा अ, ठीक है। ये पूरा अ साउंड है, पूरा अ साउंड, ये अ साउंड है, थोड़ा सा अ है नहीं है, है नहीं करेंगे, ये थोड़ा सा हमने लिख दिया है ताकि आप इसको थोड़ा सा लंबा कर पाओ, मतलब ऐसे थोड़ा लंबा साउंड है अ अ। और ये है, ये भी अ, आ का, ये क्या है, ये आ का लंबा साउंड है, जैसे आ आ, हमारे यहाँ है आ, अ आ, इसमें आ थोड़ा लंबा खींचेगा ये। है ओ, क्या पढ़ेंगे ओ, और ये औ, इसको क्या पढ़ेंगे औ। इसको पढ़ेंगे छोटी ई, ई मतलब शॉर्ट है ई। और इसको पढ़ेंगे जो बड़ी ई हमारे यहाँ है उससे बड़ी वाली ई, ई, थोड़ा सा ई से भी लंबा है ई, ठीक। इसको छोटा ऊ पढ़ोगे उ, उ। ये थोड़ा बड़ा वाले ऊ से भी थोड़ा सा लंबा करोगे इसको उ, उ। इसको पढ़ेंगे ए, ए, और इसको पढ़ेंगे ए, ए। इतने ही साउंड आपको monophthong कैटेगरी में पढ़ने हैं, इतने ही साउंड ब्रिटिश के पास हैं और इतने ही साउंड से वह अपनी बातों को बोलते हैं। अब इसमें जो साउंड नहीं है उन साउंड के बारे में उनको पता नहीं है, क्योंकि ये क्या बता रहे हैं, इतने ही साउंड का वो इस्तेमाल करके अपनी बातों को बोलते हैं। स्वर में इतने ही स्वर उनके पास हैं, मतलब vowel sound में इतने ही साउंड उनके पास हैं और इतने ही साउंड का इस्तेमाल करके वह अपनी बातों को बोलते हैं। इसी में बस एक कैटेगरी आएगी, इसको बोला जाता है monophthong. क्या बोला जाता है इसको? Monophthong. मोनो मतलब होता है एक, तो monophthong मतलब ऐसे साउंड जो एक लेटर से मिलकर के बने हुए हैं, एक स्क्रिप्ट से मिलकर के बने हुए हैं। तो एक लेटर है तो एक लेटर से मिलकर के बना है, इसको monophthong. तो अब क्या करेंगे, आगे में क्या करेंगे, दो दो को ले लेंगे, है ना, दो दो को ले लेंगे, दो दो साउंड को जोड़ करके डिफ्थोंग की कैटेगरी बना देंगे, जिसमें डाई होता है तो डी आई, डाई मतलब क्या होता है, दो, यानी कि दो साउंड को जोड़ करके बनाएंगे। मतलब बेसिकली ओरिजिनली उनके पास क्या है, इतने ही साउंड हैं। अब ये जो भी आपको vowel sound आपको नहीं दिख रहा है, जैसे आपको ओ नहीं दिख रहा होगा, दिख रहा है वो आपको इसमें ओ नहीं दिख रहा होगा, तो इसीलिए ओ का उच्चारण वो उनके पास नहीं है।